Hello viewers, MB Tech Hindi में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है मोनिका और आज मेरे पास जो डिवाइस है ये है Redmi 10 4G smartphone. जी हाँ गाइस, अगर आप भी सोच रहे हैं कहीं कम बजट में रेडमी की कोई अच्छी मॉडल का स्मार्टफोन लेने के लिए, तो आप देख सकते हैं ये है Redmi 10 4G smartphone जो हाल ही में लॉन्च किया गया प्रोडक्ट है इंडियन मार्केट में। काफ़ी कम बजट में आता है ये स्मार्टफोन। तो यहाँ पे कुछ इसका हाईलाइटिंग पॉइंट्स लिखा हुआ है और ये वेरिएंट होगा फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी इसका इंटरनल स्टोरेज है। तो यहाँ पे इसका प्राइस लिखा हुआ है, आगे बात करेंगे इसके प्राइस रेंज के बारे में, तो वीडियो को आप कंटिन्यू देखते रहिएगा। तो गाइस चलिए से पहले डिवाइस को अनबॉक्स कर लेते हैं। तो बॉक्स कर दिया हमने अनबॉक्स। बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिलती है ये शैडो ब्लैक कलर का स्मार्टफोन। इसको रख लेते हैं साइड में और चलिए देखते हैं बॉक्स कंटेंट में क्या कुछ प्रोवाइड कर दी गई है। इसके अंदर मिलेगा आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन, साथ ही मिलेगा आपको ये सिम इजेक्टर पिन। तो ये होगा टेन वाट का charging adapter, five volt two ampere का होगा ये, और डिवाइस सपोर्ट करती है एटीन वाट का फर्स्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है। साथ ही मिलेगा इसमें आपको ये type A to type C data cable. तो ये है बॉक्स कंटेंट, इसको रख लेते हैं साइड में और चलिए देखते हैं डिवाइस को अनरैप करके। गाइस देख सकते हैं कुछ इस तरह का लुक्स एंड डिजाइन देखने को मिलती है Redmi 10 4G smartphone का। शैडो ब्लैक कलर में आता है स्मार्टफोन और बहुत ही प्रीमियम लुक्स इसमें इसमें आपको देखने को मिल जाती है। मेट फिनिश डिजाइन होगा इसका और बैक में मिलेगा इसमें आपको ये पॉलीकार्बोनेट बैक पैनल होगा, साथ ही मिलेगा इसमें आपको ये प्लास्टिक फ्रेम। तो बैक में होगा इसका ये ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप में एलईडी फ्लैश लाइट, साथ ही मिलेगी इसमें आपको रेडमी का ब्रांडिंग और फिंगरप्रिंट सेंसर। तो ये होगा इसका पावर ऑन बटन, साथ ही मिलेगा इसमें आपको ये volume up and down button. नीचे की तरफ में होगा speaker grill, type C charging port मिलेगी, साथ ही मिलेगी इसमें आपको ये माइक और लेफ्ट हैंड साइड में इसमें आपको देखने को मिल जाती है सिम ट्रे स्लॉट और ऊपर की तरफ में होगा three point five M M earphone jack. तो गाइस ये डिवाइस में आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिल जाती है Redmi 10 4G smartphone में। गाइस इसके अगर वेट और थिकनेस की बात करते तो मिलेगा आपको 203 ग्राम का इसका वेट होगा और 9.1 mm का इसमें आपको थिकनेस देखने को मिल जाती है। तो थोड़ी सी बल्कि होगा ये स्मार्टफोन क्योंकि कंपनी इसमें प्रोवाइड करती है सिक्स थाउजेंड एम एच का बिग बैटरी प्रोवाइड करती है, तो थोड़ी सी हैवी वेट इसमें आपको देखने को मिल जाती है ये स्मार्टफोन में। तो चल से पहले डिवाइस को सेटअप कर लेते हैं। गाइस फोन हो चुका है कम्प्लीटली सेटअप। इसके अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें मिलेगा आपको 6.7 इंच का I P S L C D display इसमें आपको देखने को मिल जाती है। Seven twenty into sixteen fifty pixel का इसका रेजोल्यूशन होगा, ट्वेंटी टू नाइन का इसमें आपको एस पी रेशियो देखने को मिलेगी और 400 नीट्स का इसका ब्राइटनेस होगा। तो आउटडोर में भी आप ये डिवाइस को अच्छी तरह से यूज़ कर पाएंगे। साथ ही मिलेगी इसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास वी थ्री का इसमें आपको प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है और 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ में आता है स्मार्टफोन। तो प्राइस रेंज के हिसाब से इसमें आपको काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का डिस्प्ले प्रोवाइड कर दी गई, काफ़ी बड़ी डिस्प्ले इसमें आपको देखने को मिल जाती है। तो गाइस इसके अगर आर्डर परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें मिलेगा आपको L P D D R four X का फोर जी बी का रैम होगा, सिक्सटी फोर जी बी का इसमें आपको इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाती है। साथ ही इसमें आप और वन जी बी तक आप रैम को एक्सटेंड कर पाएंगे। इसकी अगर प्रोसेसर की बात करें तो इसमें मिलेगा आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स एटी का इसमें आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाती है। ऑक्टा कोर होगा, two point four gigahertz clock speed पे काम करता है और सिक्स नैनोमीटर पे बेस होगा। तो इसके अगर ग्राफिक्स की बात करें तो इसमें मिलेगा आपको एड्रीनो सिक्स वन जीरो देखने को मिल जाती है, जो कि प्राइस रेंज के हिसाब से इसमें आपको काफ़ी बड़े क्वालिटी का प्रोसेसर प्रोवाइड कर दी गई है स्मार्टफोन में। तो गाइस इसके अगर कैमरे की बात करूँ तो इसमें मिलेगा आपको डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। फिफ्टी प्लस टू मेगा पिक्सल का कैमरा होगा। तो फ्रंट सेल्फी कैमरे की बात करूँ तो इसमें मिलेगा आपको फ्रंट में फाइव मेगा पिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा होगा। तो देख सकते हैं रियर कैमरे में भी इसमें आपको बहुत सारा फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि नाइट मोड होगा, पोर्ट्रेट मोड होगा और भी मोड में जाएंगे तो इसमें आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाती है। तो फुल एच डी में इसमें आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे फ्रंट बैक दोनों ही कैमरे से। तो फ्रंट सेल्फी कैमरे में इसमें आपको फाइव मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाती है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से इसमें आपको ठीक ठाक कैमरा भी प्रोवाइड कर दी गई है। तो गाइस इसकी अगर बैटरी परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें मिलेगा आपको सिक्स थाउजेंड एम एच का लॉन्ग लास्टिंग बैटरी इसमें आपको देखने को मिल जाती है और ये डिवाइस सपोर्ट करती है एटीन वाट का फर्स्ट चार्जिंग एडोप्टर सपोर्ट करती है, पर आपको बॉक्स कंटेंट में देखने को मिलती है टेन वाट का चार्जिंग एडोप्टर। इसके अगर सिक्योरिटी की बात करें तो इसमें मिलेगा आपको बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाती है। तो आजकल जितने भी स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में लॉन्च हो रही साइट सब में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाते हैं, पर Redmi 10 4G smartphone में आपको बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाती है। तो गाइस प्राइस रेंज के हिसाब से ये एक बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन है। इसकी अगर प्राइस रेंज की बात करें तो ये जो वेरिएंट होगा four G B RAM sixty four G B जो इसका इंटरनल स्टोरेज है, इसका प्राइस होगा eleven thousand four hundred ninety nine इसका प्राइस है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से इसमें आपको काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का फीचर्स प्रोवाइड कर दी गई है, जैसे कि इसमें आपको देखने को मिल जाती है सिक्स पॉइंट सेवन इंच का इसमें आपको बिग डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। सिक्सटी हर्ट्ज का इसका रिफ्रेश रेट होगा। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन आपको सिक्स एट्टी का प्रोसेसर देखने को मिल जाती है। फोर जी बी का रैम होगा, सिक्सटी फोर जी बी का इसका इंटरनल स्टोरेज है और सिक्स थाउजेंड एम एच का इसमें आपको बिग बैटरी देखने को मिल जाती है और बैक में मिलेगा इसमें आपका फिंगरप्रिंट सेंसर। तो प्राइस रेंज के हिसाब से ये एक बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन है इंडियन मार्केट में, तो इसे आप ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं से भी परचेस कर सकते हैं। तो गाइस आपको ये अनबॉक्सिंग और रिव्यू वाली वीडियो कैसी लगी प्लीज़ नीचे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और जय हिंद।